Hello and welcome to Prince Civil Services YouTube channel, a unique initiative of Prince EduHub Sikar Rajasthan. So my name is Sanchit and आप सभी का स्वागत करता हूं मैं Prince Civil Services के यूट्यूब चैनल पे। और आज हम इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक Drone Rules 2021 के बारे में डिस्कशन करेंगे। क्यों लाए गए, what are the uses of drones, इसके निटिग्रिटी, क्या फीचर्स हैं इन रूल्स इन रूल्स के, Drone Rules के। सो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे और ट्विटर पे। तो सबसे पहले इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, इस रूल्स एंड रेगुलेशन की फीचर को जानने से पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि Drones हैं क्या, इनके यूजेस क्या हैं और क्या जरूरत पड़ी, why we have brought the drone rules, क्यों रेगुलेट करना चाहते हैं हम Drones को। तो Drones बोल लीजिए या अनमैन्ड एरियल व्हीकल बोल लीजिए, अनमैन्ड एरियल व्हीकल बोल सकते हैं। तो अनमैन्ड एरियल व्हीकल का मतलब अनमैन्ड, इसमें पायलट नहीं होता या इसको रिमोटली कंट्रोल किया जाता है। तो उस तरह के व्हीकल को जिसमें पायलट ना हो या रिमोटली कंट्रोल किया जाए, उसको आप बोलते हैं अनमैन्ड एरियल व्हीकल, या लोकल लैंग्वेज में, कॉमन लैंग्वेज में आप उनको Drones बोल देते हैं। And we all know that there are multiple uses of drones. Drones का यूजेज दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, चाहे वो कमर्शियल यूज की बात करें हम या हम मिलिट्री या डिफेंस के लिए Drones को यूज करते हैं। तो कुछ डिस्कस करते हैं यूजेस। कमर्शियल आप सभी को पता होगा, आपने देखा भी होगा, वीडियोग्राफी करने के लिए यूज किया जाता है Drones को। आजकल अमेजॉन, फ्लिपकार्ट कोरियर डिलीवर करने के लिए यूज करते हैं अमेजॉन this drones को। और तो और अब वैक्सीन्स भी डिलीवर किए जाने लग गए हैं Drones का यूज करके। अगर कोई ऐसा एरिया है जहां पे रोड कनेक्टिविटी नहीं है तो वहां पे आप Drones को यूज कर सकते हैं फॉर डिलीवरिंग the product. और अभी रिसेंट में हुआ था ये that drones को यूज किया गया था किसके लिए, वैक्सीन्स को डिलीवर करने के लिए। तो उसी तरह ट्रैफिक को मैनेजमेंट करना है, डिजास्टर मैनेजमेंट करना है, तो ये सब यूजेस हैं आपके Drones के। दूसरी तरफ Drones को मिलिट्री डिफेंस पर्पस के लिए भी यूज किया जाता है। आप सभी ने सुना भी होगा कि कैसे United States of America USA Afghanistan में जो टेररिज्म के खिलाफ जंग छिड़ी हुई थी उसमें ड्रोन का यूज करता था फॉर अटैकिंग the hide out, जहां पे टेररिस्ट आपके छुपे होते थे। सो ये तो कुछ यूजेस की बात करी हमने, बट ये तो चलो Positive बात है, but what about the negative aspect?
There are two coins, there are two sides of a coin, positive negative. हर चीज के दो पक्ष होते हैं, दो पहलू होते हैं। Positive हमने देख लिया, बट नेगेटिव क्या है? अब नेगेटिव देखिए, Drones का यूज बढ़ता जा रहा है नेगेटिव पर्पसेस के लिए भी। जैसे कि अगर कोई ड्रग माफिया है, उनको ड्रग डिलीवरी करवाना है तो वो क्या करते हैं, ड्रोन को यूज करते हैं। उसी तरह इलीगल ट्रेड ऑफ वेपन्स, आप कोई भी वेपन इस पे बांध दें, इस पे टाई कर दें और इसको आप डिलीवर कर सकते हैं। सिमिलरली बहुत सारे केसेस आपको न्यूज़पेपर में सुनने को या पढ़ने को मिलते होंगे कि जैसे कि कोई भी एनिमी जो आपका है, पाकिस्तान से आपका ड्रोन उड़ा और आपका पंजाब या राजस्थान में एंटर कर गया और वहां से स्पाइंग करके, जासूसी करके वापस चला गया। तो ये क्या है, नेगेटिव यूजेस। उसी तरह Drones को टेररिस्ट अटैक के लिए भी यूज किया जा सकता है। So there are negative uses बढ़ते जा रहे हैं। इसी सब को कंट्रोल करने के लिए द Government of India ने क्या किया है, we have got और ब्रॉट द Drone Rules 2021, जिसके जरिए हम कोशिश करेंगे कि Drones को, जो drone industry है उसको रेगुलेट किया जा सके। So I hope you got an idea, fair idea that what are the uses, then, uh, what are the negative points. एक नेगेटिव पॉइंट्स आप और याद कर सकते हैं that it is a direct threat to privacy. अगर आपके घर के बाहर कोई ड्रोन उड़ के जा रहा है और रिकॉर्डिंग कर रहा है, फोटो खींच रहा है, तो आपकी प्रिवेसी को डायरेक्ट थ्रेट है वो। So that is that is why we have brought the Drone Rules 2021, जिससे कि अनमैन्ड एरियल व्हीकल को, जो इंडस्ट्री है उसको रेगुलेट करने की कोशिश की गई है। तो let's start one by one कि ये जो Drone Rules बनाए गए हैं ये क्या कहते हैं, इनके फीचर्स क्या हैं, हम एक एक करके डिस्कस करेंगे इन Drone Rules को। तो पहला पॉइंट आपको याद करना है कि किस पे लागू होते हैं और किस पे लागू नहीं होते। Drone rules are applicable on what type of aircraft, कौन सी इंडस्ट्री पे अप्लाई करेंगे या नहीं करेंगे। तो आप प्लीज फर्स्ट पॉइंट ये याद रखिएगा, हमारे इंडिया में एयरक्राफ्ट रूल्स 1937 बनाए गए हैं। तो यहां पे Drone Rules में यह साफ बोल दी, बात बोल दी गई है कि अगर कोई ड्रोन का वेट मोर देन 500 किलोग्राम है तभी उस पे एयरक्राफ्ट रूल्स लगेंगे। अगर कोई ड्रोन 500 किलोग्राम का वेट या उससे नीचे है तभी उस पे आपके Drone Rules लागू होंगे, उस पे एयरक्राफ्ट रूल्स 1937 नहीं लागू होंगे। प्लीज रिमेंबर दिस, अगर कोई ड्रोन 500 किलोग्राम के वेट से नीचे है तो उस पर कौन से रूल्स लागू होंगे? Drone Rules 2021। तो पहली बात तो ये हो गई। दूसरा, अब ये कहां लागू नहीं होगा? अगर कोई ड्रोन अनमैन्ड एरियल व्हीकल आपका नेवी, आर्मी और एयरफोर्स यूज कर रही है किसी भी पर्पस के लिए, उस पे ये रूल्स लागू नहीं होंगे। I hope you get an idea कहां लागू होंगे कहां नहीं लागू होंगे। सो, अगर कोई ड्रोन का वेट 500 किलोग्राम से कम है तो वहां पे Drone Rules लगेंगे, एयरक्राफ्ट रूल्स नहीं लगेंगे। And if a drone unmanned aerial vehicle is used by navy, military और the air force of the union of India, तो वहां पे भी Drone Rules नहीं लागू होंगे। तो I hope you got an idea. Now let's start one by one discussing the features of Drone Rules 2021. पहली बात, इस Drone Rules ने Drones को क्लासीफाई कर दिया है अकॉर्डिंग टू their weight. जितना जिस ड्रोन का वेट उसके अकॉर्डिंग उसकी कैटेगरी और उसके अकॉर्डिंग उसके रूल्स। तो वेट के अकॉर्डिंग Drones को क्लासीफाई कर दिया गया है इन सभी क्लासेस में। You have got nano drone, micro drone, small drone, medium drone and large drone. So nano drone क्या है? वो ड्रोन जिसका वेट 250 ग्राम से के बराबर है या उससे कम है, तो वो क्या कहलाएगा? नैनो ड्रोन। फिर बारी आती है माइक्रो ड्रोन की। वो ड्रोन जिसका वेट 250 ग्राम से ज्यादा है ये, और कितना है मैक्सिमम? 2 किलोग्राम, 2 किलो 2250 ग्राम और 2 केजी के बीच का वेट हो ड्रोन का, तो उसको आप माइक्रो ड्रोन बोलेंगे। देन सिमिलरली स्मॉल ड्रोन है, अगर वेट 2 किलोग्राम से ज्यादा है और लेकिन 25 किलोग्राम से कम है। मीडियम ड्रोन 25 किलोग्राम से ज्यादा वेट है और 150 किलोग्राम से कम है। और लास्ट कैटेगरी आती है लार्ज ड्रोन की। अगर ड्रोन का वेट 150 किलोग्राम से ज्यादा है तो उसको आप लार्ज ड्रोन की क्लास में क्लासिफाई करेंगे। तो I hope you will remember that there are nano drones, micro drones, small drones, medium drones and large drones. और ये किस बेसिस पे क्लासिफाई किए गए हैं? डिपेंडिंग ऑन द वेट। अगर वेट इसमें है 250 से कम है, 250 ग्राम से कम है, तो वो आपका नैनो ड्रोन कहलाएगा। उसी तरह डिपेंडिंग ऑन द वेट ये सारी कैटेगरीज बना दी गई हैं। अब इसके अकॉर्डिंग आपके रूल्स एंड रेगुलेशन किसी ड्रोन पे लगेंगे नहीं लगेंगे, आइए उसके बारे में जानकारी लेते हैं। दूसरा पॉइंट जो आपको याद करना है, यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर।
जैसे कि अगर आप कोई व्हीकल बाय करते हैं, कोई मोटरसाइकिल, कोई स्कूटर, कोई कार बाय करा, तो आपको उसको रजिस्टर करवाना पड़ता है और आपको उसका एक नंबर मिलता है, जैसे कि आर जे तेरह, पी बी तेरह। So you get a number, number plate जिसे आप बोलते हो, ठीक है। तो उसी तरह अब ये जरूरी कर दिया गया है, नाउ इट इज मैंडेटरी, अगर कोई भी ड्रोन ऑपरेट करना है तो उसका यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होना जरूरी है। क्या जरूरी है कि अगर किसी ड्रोन पे यूआईएन नंबर नहीं है तो वो ऑपरेट नहीं कर सकता। हाँ, अलग कंडीशंस हैं कि अगर उसको एग्जेम्प्ट ही कर दिया गया है, लाइक वो अगर नेवी का है या किसी और, अ, सरकार ने उसको एग्जेम्प्ट कर दिया है तो वो कर सकता है, लेकिन एज ए जनरल रूल हर ड्रोन को आपका यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर लेना पड़ेगा, तभी उसको ऑपरेट करने की इजाजत मिलेगी, नहीं तो वो ऑपरेट नहीं कर सकता। So you need a unique identification number. Next, now अब क्या हुआ है, ये बहुत अच्छी चीज हुई है, इससे काफी हद तक आप कंट्रोल करेंगे Drones के ऑपरेशन को। जितना भी इंडिया का एयर स्पेस है, एयर स्पेस क्या होता है बेसिकली, लैंड के ऊपर का स्पेस प्लस टेरिटोरियल वाटर के ऊपर का स्पेस। लैंड, जितना भी इंडिया का लैंड एरिया है, लैंड साइज है, उसके ऊपर का जो एयर स्पेस होगा लाइक दिस वन, इसके ऊपर का, और साथ ही साथ टेरिटोरियल वाटर्स, मतलब इस पॉइंट से 12 नॉटिकल माइल का डिस्टेंस, 12 नॉटिकल माइल का डिस्टेंस, एनएम, 12 नॉटिकल माइल, तो यहां से लेके इस पॉइंट तक उसके ऊपर जो स्पेस होगा उसको तीन रीजन्स में डिवाइड कर दिया जाएगा, तीन जोन्स में डिवाइड कर दिया जाएगा। वो कौन-कौन सी जोन्स हैं? Red, yellow and green zones. तो जैसे कि आपने देखा है ट्रैफिक लाइट्स में तीन कलर होते हैं, you know generally you have got red, yellow and green, और उनका मतलब रेड रुक जाइए आप, येलो में आप वेट करते हैं और ग्रीन में आपको परमिशन की जरूरत नहीं है, आप जा सकते हैं। तो उसी तरह ड्रोन ऑपरेशन का भी यही रूल लगेगा, red, yellow and green zones. तो एक पॉइंट आप जरूर याद करना दैट अगर तो रेड जोन और येलो जोन में आपको ड्रोन को फ्लाई करना है, ऑपरेट करना है, तो आपको प्रायर परमिशन लेनी पड़ेगी ही पड़ेगी।
विदाउट परमिशन आप ड्रोन को फ्लाई नहीं कर सकते, ऑपरेट नहीं कर सकते। तो अब ये red zone, yellow zone, green zone क्या है? तो let's read about that. Red zone basically वो जोन है जो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करता है और जिसमें एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में ही परमिशन मिलेगी। जिसमें क्या है, एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में ही सेंट्रल गवर्नमेंट अलाउ करेगा कि ड्रोन को उड़ाना है या नहीं उड़ाना है। तो बेसिकली जैसे कि पार्लियामेंट हाउस, राष्ट्रपति भवन, पीएम हाउस, ये सब क्या आएंगे, रेड जोन में ही आएंगे। यहां पे आप नहीं ऑपरेट कर सकते और without the permission of central government. और सेंट्रल गवर्नमेंट क्यों परमिशन देगी? Because they are they are very high secure locations. यहां पे आप ऑपरेट नहीं कर सकते without the permission of central government. अब येलो जोन क्या है? येलो जोन एयर स्पेस है जहां पे आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, बट किससे? Concerned air traffic control authority. Air traffic control authority से आपको परमिशन लेनी पड़ेगी कि क्या हम इस रीजन में, इस एयर स्पेस में ऑपरेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो क्या हमने सीखा कि हमारे इंडिया का मैप आपने तीन भागों में डिवाइड कर दिया जाएगा, रेड, येलो एंड ग्रीन। और क्या और पॉइंट आपको याद करना है कि रेड और येलो जोन में विदाउट परमिशन आप फ्लाई नहीं कर सकते, ऑपरेट नहीं कर सकते। और हमने क्या जाना, रेड जोन क्या है, कौन परमिशन देगा वहां पे? सेंट्रल गवर्नमेंट, और वो भी एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में। दूसरी तरफ हमने येलो जोन के बारे में देखा कि वो जोन जहां पे आपको परमिशन चाहिए बट आपको परमिशन लेनी पड़ेगी किससे? Concerned air traffic control authority. अगर वो चाहे तभी आपको परमिशन देगी, नहीं तो आप फ्लाई नहीं कर सकते। और दूसरी तरफ green zone, this is the open space, यहां पे आप विदाउट परमिशन ड्रोन को ऑपरेट और फ्लाई कर सकते हैं, बट इसकी भी कुछ कंडीशंस हैं। वो क्या है? That is from this line, ये ग्राउंड लाइन है, कोई भी जोन जो रेड और येलो में नहीं आती, जहां पे परमिशन नहीं है, वहां पे आप 400 फीट तक ड्रोन को उड़ा सकते हो। और अगर कोई जोन है, ये सपोज कीजिए ये येलो जोन है, येलो जोन के 8 किलोमीटर और 12 किलोमीटर, ये जो बच गया 4 किलोमीटर का एरिया, इसमें आप उड़ा तो सकते हैं बट आपकी हाइट एक लो कर दी गई है, दैट इज 200 फीट। तो क्या सीखा, ग्रीन जोन वो जोन है जहां पे आप विदाउट परमिशन ड्रोन को उड़ा सकते हैं, ऑपरेट कर सकते हैं, बट एक हाइट की कंडीशन लगा दी गई है, दैट इज 400 फीट।
that is 120 metre. आप 400 फीट से ऊपर नहीं जा सकते। You cannot cannot fly above the 400 feet, क्योंकि उसके बाद फिर वो येलो जोन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। और दूसरा कंडीशन क्या है कि अगर कोई एयरपोर्ट है और उससे 8 किलोमीटर और 12 किलोमीटर के डिस्टेंस में, वहां पे आप ग्रीन जोन मान के चलेंगे, बट वहां पे आपने हाइट को रिड्यूस कर दिया है और वो हाइट क्या है, 200 फीट, बिकॉज फिर 200 फीट के ऊपर क्या आएगा आपका येलो जोन। अगर आपको इससे ऊपर उड़ाना है 200 फीट, 400 फीट, तो आपको एयर ट्रैफिक कंट्रोल अथॉरिटी की परमिशन लेनी पड़ेगी। I hope this point is clear also. Then next, अब हमने रेड जोन देख लिया, ग्रीन जोन देख लिया, येलो जोन देख लिया। एक कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया that is temporary red zone. अब टेम्परेरी रेड जोन क्या है? टेम्परेरी मतलब अस्थाई। आपको कोई जोन को टेम्परेरी घोषित करना है तो उसका भी प्रोविजन यहां पे रखा गया है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई हाई प्रोफाइल गेस्ट किसी एरिया में आएंगे तो वहां पे क्या है, you need a VIP security structure, तो वहां पे आप ड्रोन तो उड़ा नहीं सकते, आप अवॉइड करेंगे बिकॉज थ्रेट बनता है ये Drones. अभी तो आजकल क्या होने लग गया है, Drones को यूज किया जाता है वीआईपीज पे अटैक करने के लिए। आपने साउथ अमेरिका के एग्जाम्पल सुने होंगे जहां पे अटैक किया गया था ड्रोन को यूज करके। तो जब ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती है कि कोई वीआईपी, कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी आ रहा है और आप चाहते हैं कि इस जोन में ड्रोन ना उड़े, तो आप क्या करेंगे, उस जोन को टेम्परेरी रेड जोन घोषित कर देंगे। बट यहां पे कुछ कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन तो ये है कि कोई भी नहीं कर सकता, आप central government, state government, union territory government ही कर सकती है किसी जोन को रेड जोन घोषित कर सकती है। और यहां पे ये लिखा गया है कि ऑफिसर, एक ऑफिसर है और क्या कंडीशन लगा दी है, या तो SP level superintendent of police या above the level of SP rank. So एक ऑफिसर जो सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस है या उससे ऊपर पोस्ट पे पुलिस ऑफिसर है या ऑफिसर है, वही घोषित कर सकता है किसी जोन को टेम्पररी रेड जोन। तो यहां पे आपको ध्यान रखना है कि टेम्पररी रेड जोन भी बनाई जा सकती हैं और वो अथॉरिटी किसके पास है, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस या उनसे ऊपर ऑफिसर्स को। Okay, now the next condition, next feature is remote pilot licence. अब हर कोई नहीं उड़ा सकता रिमोट आपके Drones, उसके लिए आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा। हाँ, कुछ एक्सेप्शंस हैं, बट पहले जानते हैं कि लाइसेंस कौन-कौन ले सकता है, कौन-कौन ड्रोन उड़ा सकता है। तो यहां पे पहली बात तो ये है कि आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा अगर आपको ड्रोन उड़ाना है। एक्सेप्शंस बाद में बताऊंगा, बट उसके लिए उन्होंने एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रख दिया है कि सिर्फ यही पर्सन आपके एलिजिबल हैं, that these are the condition, आप अगर इन कंडीशन को फुलफिल करेंगे तभी आपको ड्रोन उड़ाने की इजाजत मिलेगी, लाइसेंस मिलेगा। सो पहली कंडीशन तो ये है कि एज क्राइटेरिया, एक एज क्राइटेरिया रख दिया गया है that as 18 साल से ज्यादा होनी चाहिए और 65 से कम होनी चाहिए। तो the age is between 18 and 65। अगर 18 से कम है तो लाइसेंस नहीं बन सकता और 65 से ज्यादा है तब भी लाइसेंस नहीं बन सकता। तो पहला क्राइटेरिया तो ये है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। दूसरा क्राइटेरिया ये है कि टेंथ क्लास एटलीस्ट जिसको लाइसेंस अप्लाई करना है उसको टेंथ क्लास तक पढ़ा होना जरूरी है और वो भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, दूसरा कंडीशन। और तीसरा कंडीशन ये है कि उसको कुछ समय के लिए ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी और वो भी authorised remote pilot training organisation से। सो अगर आप 18 साल से ऊपर उम्र के हैं, पैंसठ से कम, तब आप एलिजिबल हैं। दूसरा, अगर आपने टेंथ क्लास तक पढ़ाई की है, पास कर चुके हैं, तब आप एलिजिबल हैं। और तीसरा, आपको ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी, वो भी authorised remote pilot training organisation से। सो अगर आप इन तीनों कंडीशन को पूरी करते हैं तभी आप लाइसेंस के लिए एलिजिबल हैं, otherwise you can not apply for the licence, that is remote pilot licence. But यहां पे कुछ एक्सेप्शन दे दी हैं दैट अगर कुछ स्पेसिफिक काइंड ऑफ आप ड्रोन उड़ाने की कोशिश करेंगे तो आपको लाइसेंस की जरूरत नहीं है। सबसे पहले तो अगर आप नैनो ड्रोन को ऑपरेट कर रहे हैं, याद कीजिए नैनो ड्रोन मतलब जिसका वेट 250 ग्राम से कम है, जिसका वेट 250 ग्राम से कम है, अगर आप उस ड्रोन को ऑपरेट करना चाहते हैं तब आपको लाइसेंस की जरूरत नहीं है। दूसरा एक्सेप्शन दिया है कि आपको लाइसेंस कब नहीं चाहिए, अगर आप माइक्रो ड्रोन ऑपरेट कर रहे हैं नॉन कमर्शियल पर्पस के लिए, नॉन कमर्शियल पर्पस के लिए कोई आप बिजनेस नहीं कर रहे उससे, सिंपल घूमने गए हैं, आपका मन किया आपको ऑपरेट करना है, तो वो नॉन कमर्शियल पर्पस है। अब एक बार फिर से देखते हैं कि ये जो बात की गई है नैनो ड्रोन माइक्रो ड्रोन क्या है। नैनो ड्रोन 250 ग्राम से कम या इक्वल टू, और जो माइक्रो ड्रोन है वो 250 ग्राम और 2 किलोग्राम के बीच का जिसका वेट होगा वो माइक्रो ड्रोन कहलाएगा। So I hope unique identification number, red zone, yellow zone, green zone, फिर उसके बाद बात करी हमने टेम्परेरी रेड जोन की, फिर हमने बात करा आपका रिमोट पायलट लाइसेंस का, उसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का और उसके एग्जेम्पशंस का। अब बात करते हैं ये दो जो चीजें बची हैं, अगर कोई drone research and development purpose के लिए यूज किया जाता है, that is R and D. R and D को क्या, क्या है R and D? Research and development. तो अगर कोई ड्रोन रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए यूज करना है, कोई यूनिवर्सिटी है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है जो कि रिकॉग्नाइज्ड है सेंट्रल गवर्नमेंट से, अगर उसको यूज करना है ड्रोन फॉर रिसर्च पर्पस, उसको ना तो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर की जरूरत है, ना प्रायर परमिशन की जरूरत है, ना पायलट लाइसेंस की जरूरत है और ना ही सर्टिफिकेट ऑफ एयरवर्दीनेस की जरूरत है। तो ये तो एक एग्जांपल हो गया। अगर कोई अब मान लीजिए कोई ड्रोन कंपनी है, ठीक है, उसको अपना रिसर्च के लिए यूज करना है, वो भी आपका इन सब कंडीशन से उसको ये पूरा करना जरूरी नहीं है। साथ ही साथ ऐसे कई सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन्वॉल्व हों और ड्यूली रिकॉग्नाइज्ड हों सेंट्रल गवर्नमेंट से, जैसे कि स्टार्टअप्स जो कि आपका department of industrial policy promotion में, अ, से रिकॉग्नाइज्ड हों, उन पे आपको ये कंडीशन नहीं पूरी करनी। वो ऑपरेट कर सकते हैं बट कहां, सिर्फ ग्रीन जोन में और अपने प्रमाइसिस में। अगर कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है वो ग्रीन जोन में आता है और वो सिर्फ ऑपरेट करना चाहता है अपने इंस्टीट्यूशन के अंदर अंदर, तो उसको आपका यूआईएन की जरूरत नहीं है, पायलट लाइसेंस की जरूरत नहीं है और उस पे ऐसे एग्जेम्पशंस दे दिए गए हैं। So I hope you will remember that UIN की जरूरत नहीं है, पायलट लाइसेंस की जरूरत नहीं है अगर आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए यूज करना है Drones को। और लास्ट पॉइंट बचता है ड्रोन प्रमोशन। तो इस रूल्स में ये लिख दिया गया है कि हमें Drones को और उनका यूज प्रमोट करना चाहिए और उसके लिए हम एक काउंसिल का गठन करेंगे जिसको बोला जाता है ड्रोन प्रमोशन काउंसिल, जिसका काम ये होगा कि बिजनेस एंटिटीज को प्रमोट करे, उनको बोले दैट यू कैन यूज, और साथ ही साथ इंक्यूबेटर्स बनाए। What is incubator? Incubator क्या होता है? इंक्यूबेटर होता है बेसिकली, देखिए एक स्टार्टअप है, अभी स्टार्टअप में इतना पैसा नहीं है तो वो हर चीज अपने से नहीं खरीद सकते, ठीक है, वो एडवाइस लेने के लिए एक्सपर्ट हायर नहीं कर सकते। तो इंक्यूबेटर वो एक संस्था, ऑर्गेनाइजेशन, इंस्टीट्यूशन होता है जिसमें ये सब फैसिलिटीज रखी जाती हैं और स्टार्टअप्स आपके यहाँ पे आके उनको यूज करते हैं, एक्सपर्ट एडवाइस लेते हैं और इससे क्या है, they can do better research और बिजनेस। तो ड्रोन प्रमोशन काउंसिल का गठन किया जाना भी Drone Rules में लिख दिया गया है। तो लेट्स रिवाइज। तो ये सब फीचर्स हैं आपके Drone Rules के। I hope you got a fair idea. Let's revise one by one. तो देखिए क्या करेंगे आप। सबसे पहले तो आपने ग्रीन जोन, रेड जोन और येलो जोन में कर दिया है। उसके बाद पायलट लाइसेंस की रिक्वायरमेंट कर दी है, हमने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी देख लिया। देन उसके बाद कहाँ पायलट लाइसेंस नहीं चाहिए, कहाँ नहीं चाहिए। उसके बाद हमने क्या किया है, इसको वेट के हिसाब से हमने डिवाइड कर दिया है कि कौन सा नैनो, कौन सा माइक्रो, कौन सा स्मॉल, कौन सा मीडियम और कौन सा लार्ज ड्रोन है। साथ ही साथ अब इतने सारे रूल्स बना दिए आपने, आपने बोला रजिस्टर करना है, लाइसेंस लेना है, तो उसके लिए कुछ ना कुछ एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए। तो यस, यहां पे एक प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा that is known as digital sky platform. ये एक ऐप है, ये एक वेबसाइट है जहां पे जिसको भी ड्रोन लिया जिसने, उसको वहां पे रजिस्टर करना है और अपना फ्लाइट पाथ बताना पड़ेगा that I am going to go from this place to this. So ये कुछ रूल्स हैं आपके Drone Rules 2021। I hope you get got a free, got a fair idea. तो हमने क्या डिस्कस किया, क्लासिफिकेशन, हमने क्या डिस्कस किया, पायलट लाइसेंस, फिर हमने डिस्कस किया यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर, फिर हमने red zone, yellow zone and green zone discuss किया, फिर हमने डिस्कस किया रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए, फिर हमने लास्ट में डिस्कस किया ड्रोन प्रमोशन काउंसिल का गठन किया जाएगा। So I hope you have got an idea. So thanks for watching. Please subscribe to our YouTube channel Prince Civil Services and do watch such current affair videos plus history, geography, polity videos so that you can start, you get a kickstart for your UPSC preparation and other civil services preparation. So do follow us on YouTube, Telegram, Instagram and Facebook with the same name, that is Prince Civil Services. So thank you. Thanks for watching. See you in the next video. Thank you.